कुछ नहीं कूछ नहीं कूछ नहीं कूछ झाहिए कोंग्रेस को एक जुबर बटी वालों को गरीब इंसानों को भी खैर कपर पोची कैसे वाल पूछ रहे हैं हैं घर घर के अंदर पूछ रहा आ हैं क्या अपका हल चाल कैसा है आपको जैसा की पता होगा कुछी महिनों में गुजरात इलेक्षन आने वाला हैं जिसको लेकर तमाम राजनीतिक पार्टी अपना-पना किसमत आजमा रही है जैसा की आपको बता दे जो दिल्ली के मुखे मंतरी अर्बिंद केजरी वाल है उनकी पार्टी आम आधमी पार्टी भी इस बार गुजरात election को लेकर चिंतित और तैयारी है जो जोरो शोरों पे चल रही है हमारे पीछे देख रहे हैं एक चाई की दुकान पे हैं उनसे पूछेंगे कि इस बार एहंधाबाद की जंता किसे चुनेगी कि इस बार हमधाबाद की जंता से लेकर पूरे गुजराथ का का महावल अपने चैनल के माध्यम से दिखाएंगे कि कहां-कहां किस पाटियों का वर्चस बढ़ते जा रहा है या फिर जो एक जंता लोकतंत्र में होती है उसको किसको बोट देना चाहते है आच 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 क्या बोल रहे हैं किस पाटी को पसंद करते हैं या कौन सा नेता गुजरात के लिए अच्छा रहेगा केजरीवाल का बहुत अच्छा है पब्लिक चाती है क्या बहुत प्लिक चाती है केजरीवाल का क्या बहतरीन काम लग रहा है कि गुजरात के लाइट का इसका सबका काम अच्छा है तो मतलब 200 यूनिट के उपर बात चल रही है वह आपको अच्छा लगा केजरीवाल का अगर देखा जाए तो पता सबको यह होना चाहिए कि कोन आने वाला है उसमें कोई बहुत रोकेट साइंस नहीं है बहुत इजिली वीजिबल है अगर ट्रैक रेकोर्ड आप देखेंगे इलेक्शन का और उनके रिजल्ट्स का तो यह इजिली समझ जाना चाहिए पब्लिक तो यहां रह रहे है और जितनी भी यहां गतीबिती होती है राजनीतिक तोर पे वो तो एक जंता को पता होगा नाता को यहीं पता है और आम आजमी पाटी बहुत स्ट्रेटेजी कली यहाँ पर एक तरीके से अपना प्रचार कर रही है और कास्ति हिस सक्सेस्वुली वो को इंपक्ट पहुचाने में कामिया हुई है तो उस इंपक्ट के हिसाब से अगर एक लोजिकल केलिएशन बिठा है तो और गुजरात में देखा जाएगा तो एक अच्छा विपक्ष मिल सकता है लेकिन गवर्मेंट दिल्ली बहुत दूर है तो ऐसा क्या है जो आम आदम रही है कि जिस तरीके से वो अपना ट्रैक रेकोर्ड प्रोजेक्ट कर रही है सपोज कल की बात बताओं तो वो कोई स्पीचिज वगेरा में इंट्रस्ट नहीं ले रहे है जो वो लोगों ने दिल्ली और पंजाब में काम किया है सिर्फ और सिर्फ वही डेमोंस्ट्रेट क कर रहे हैं दूसरी तीसरी कोई बात हो ही नहीं रही है तो उस स्ट्रेटेजी के साथ आम आदमियों पार्टी एक अच्छा ऑप्शन है बीजेपी के लिए कि कॉंग्रेस को किस तरीके से मैदान में से हटाया जाए क्या देख रहे हैं इस बार गुजरात इलक्षन को लेकर क्या आपकी राइक किस पार्टी को ज्यादा चाहत रहे हैं तो फिर अपना हाद को के सितार है सब लोग तो फिर उसमें क्या बहुत अच्छा देश चलाए शुक्री सांती रहे हैं हर चीज इसकोला फीरी वे बाहर चारा रहे हैं वह काम करने का लाइट बिल काम होना चीए आप भी कुछ बोलना चाहते हैं और कॉंग्रेस सरकार नहीं आने वाले जो इलेक्षन आएगा विदान सबाका किसको आप चुनना चाहते हैं आपके हिसाब से कौन लग रहा है कि आने वाले समय में काम करेगा आने वाला जिको वक्त बताता है जो आवे वो सई अभी तो वह क्या नाम है उतका उन्यवी पार्टी कड़ी हुई है आम आदमी पार्टी अच्छा जादा उनका इस चर्चा जादा है उनका ज्यादा चर् जम्दाबाद की जनता है उसके बीच में खेजरी वाल के अभी नाम चल रहा है चल रही है इसका अच्छा है जो अगर जो अच्छा काम करेगा को वादा करा नहीं है त्टेजरी बाली जो काम किया उसको वादों को पूरा करते हैं क्या करनेंगे प्रोस है उमारे कुम आपको अच्छा हैं उनका जो अच्छा में आपको कैसे मालूम की वादे पूरे कर रहे रें थीवी मा बोल दो रही लेंगा है टीवी में देखि़ें त CC चैसे हैं कि मस्लाइब कर देख कोई ग्रीन सनो को भी खेयर कबर पूचिन बर कर रह 286 वाह कर दो Peng वंट पूचेर आ नदर के आनुट? अपका हाल चाल कैसा है क्या है कैसे हो हमारे को वरोज है कैसरी वाल आएगा 27 साल से यहां पर सरकार है उनका कुछ काम अच्छा नहीं लग रहा है यहां कि जयाँ बरने वाले लोग ज़्यादा है जब भरने वाले ज़्यादा है तो यह देखें चाय की दुकान थी हूँ आप तमाम तरह के लोग थे जो सियासी पार्टी या फिर जो पॉल्टिक्स में अपना एक रूची रखते हैं उसको लेकर किस तरह से यहां केजरी वाल और तमाम वह पार्टी थी पार्टी थी जिसको लेकर यहां पर अपना मत किलियर कर रहे हैं कि इस बार टकर जो है आम आदमी और बीजेपी में एक टकर दिखा जाता है यह पूरा नहीं है यहां पर जो हम बात कर रहेते हैं उसको लेकर था न्यूज डिक्शनरी देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद